शिशान सिंग राजपूत मामले से जुड़े ड्रक्स कनेक्शन की जाच कर रही NCB बोड बॉलिवूड के ड्रक्स रैकेट के करीब पहुंचता जा रहा है मंगलवार को NCB ने इस मामले पर रिया चकरवैति और उसके भाई शोविक चकरवैति के दोस करमजीत सिंग की एक करोण रुपे की गाड़ी को जब्त कर लिया ड्रक्स मामले की जाच कर रही है NCB को लगातार सफलता मिल रही है शोविक के कॉलिज के साथ ही सूरेदीप मलोतरा को पुछताज के बाद गोवा से पकड़ा गया ड्रक्स पेडलर क्रिस कोस्टा को भी गिरफतार किया गया क्रिस कोस्टा को 17 सितंबर और सूरेदीप को 18 सितंबर तक NCB ने कस्टिडी में भीज दिया है और शुशान चांच मिके सिलसले में इन दोनों की गिरफतारी की गई है इस तरह से अब तक रिया और श्टोविक के साथ 18 लोगों की गिरफतारी हो चुकी है NDPS कोट ने ड्रक्स मामले की अरोपी रियर चकरवर्थी को जमानत देने से इंकार कर दिया कोट ने कहा कि जमानत पर रिहा किया गया तो और लोगों को सतर कर देगी दिया और सबूतों को मिट्टा देगी इसी के साथ नियाधी जी भी गुरुव ने 11 सितंबर को जमानत अर्जी पर सुनवाई करते हुए कहा कि जाज की शुरुवान अभी चल रही है आरोपी को बाहर गिया गया तो ये काफी खत्रे की घंटी बजा सकता है कि रिया भार जाते ही सारे सबूतों को नस्ट कर देगी इसी वजह से रिया को नहीं मिल रही जमानत नेक्स ने लाइक से रजनी रिपाउ